Rajasthan के भीलवाड़ा जिले के गांव हरनी में होली पर एक बेहद अनोखी और खास परंपरा ने इसे दूसरे गांव से अलग बना दिया है और इसी खास परंपरा के चलते अब इस गांव की ख्याति दूर-दूर तक हो चुकी है। इस गांव में होली पर सोने के भक्त प्रहलाद चांदी की होली की गोद में बिठाए जाते हैं और फिर मंत्रोच्चारण और सभी रस्मों रिवाज के साथ पूजा संपन्न होती है। इस अनूठी परंपरा के पीछे का कारण हम आपको बताते हैं। हुआ यूं कि कुछ सालों पहले होली के लिए पेड़ काटने को लेकर इसी हरनी गांव में विवाद में आगजनी की घटना हो गई थी। इस विवाद के कारण गांव वालों ने तय कर लिया कि अब हम होली पेड़ काट कर नहीं मनाएंगे और गांव वालों ने सोने के प्रहलाद और चांदी की होली बनाकर उसकी पूजा करनी शुरू कर दी। साथ ही होली का त्यौहार मनाने की एक अनूठी परंपरा शुरू कर दी जो आज भी बदस्तूर जारी है। बड़ी हरनी गांव के ग्रामीण भेरूलाल जाट ने कहा कि भीलवाड़ा शहर से तीन किलोमीटर दूर हमारे गांव हरनी में होलिका दहन के लिए पेड़ काटने को लेकर विवाद हो गया था और आग लग गई थी, जिसके कारण आज से इकहत्तर साल पहले गांव के बुजुर्गों ने मिलकर ये निर्णय लिया था कि अब हम होलिका दहन के लिए पेड़ नहीं काटेंगे और गांव के लोगों ने चंदा इकट्ठा कर सोने के प्रहलाद और चांदी की होली बनवा ली।
हाँ, सब मान परों की ये पूजा करी गाँव में विवाह दी जो जितकी होना चंदी वाली बनाना ही। साठ बजे साठ बासठ साल की उम्र तो मारी मारी है कि मैंने जितनी मैं पहले देखते ही आ रही
कई कई कारण जो जब पूरा देश में जलावर आप कटे पूरी
तो गाँव में विवाह देखियो जो बने से यार। अब गाँव में सुख शांति हो, गाँव का केवर माँ जगदम्बा या बनवाना की जी की पूजा कराती है।
वो कई कार्यक्रम हुआ होली पूजा कई कार्यक्रम करो विजन।
हाँ, Holi Holi जो जो कार्यक्रम जो दुनिया में करे जो मैंने करे यहाँ पूजा पाती कराएँगी।
होलिका दहन के लिए बड़ी हरनी गांव के सभी ग्रामीण चारभुजा मंदिर पर इकट्ठा होते हैं और फिर ढोल नगाड़ों के साथ सोने के प्रहलाद और चांदी की होली की शोभा यात्रा गांव में निकालकर होलिका दहन स्थल तक ले जाते हैं और फिर पूजा कर फिर वापस मंदिर में लाकर स्थापित कर देते हैं।